Everyone, welcome to my channel Amar Academy. This is Himanshu. जी हाँ, आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं हाल ही में जो लगभग लगभग 169 फार्मासिस्ट की पोस्ट जिसके एप्लीकेशन फॉर्म अभी रनिंग में है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं 10 मई से स्टार्ट हो चुके हैं, जिसकी लास्ट डेट 25 मई रहने वाली है। कल या परसों में हमने बात कर ली थी इसके बारे में, कंप्लीट वीडियो लेक्चर में हमने बात की थी, क्या नोटिफिकेशन है, क्या अपडेट है, क्या क्वालिफिकेशन है, कंप्लीटली हमने बात कर ली थी। अगर कोई स्टूडेंट नए हैं तो इस वीडियो के एंड में इधर की तरफ वो वीडियो मिलेगा, आप जरूर चेक कर लेना। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं, क्योंकि इसके नोटिफिकेशन में इसके सिलेबस के बारे में जिक्र नहीं था, तो काफी स्टूडेंट का मैसेज था कि सर एक कंप्लीट वीडियो लाए जिसमें कि इसके सिलेबस के बारे में हम बात करेंगे। और मैं आपको ये भी जानकारी देने वाला हूं कि कैसे कुछ तैयारी करनी है, किस प्लेटफॉर्म पे आपको practice set free, free of cost मिल जाएंगे, तो सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो लेक्चर में। तो ब्रीफली सबसे पहले बता देता हूं, अगर कोई स्टूडेंट को नहीं पता है तो ब्रीफली मैं बता देता हूं क्या वैकेंसी, क्या कुछ रहने वाला है, और फिर हम बात करेंगे सिलेबस को कंप्लीट डिटेल में। तो देखिए, ये वैकेंसी जो है आप देख पा रहे हैं, directorate medical education research Mumbai की तरफ से वैकेंसी है। नोटिफिकेशन आपको क्लिक यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं औषधि निर्माता की लगभग लगभग आपकी 169 पोस्ट जो है वो रहने वाली है। स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं कितनी पोस्ट है, 169 पोस्ट है। जी हाँ, B pharm D pharm candidate यहाँ पे एलिजिबल है, कंप्लीटली हम बात कर चुके थे। अब इसका सिलेबस कहाँ मिलेगा, तो ये हमारी वेबसाइट है pharma affinity unit of Amar Sayar academy. यहाँ पे आप देख पा रहे हैं तीसरा नोटिफिकेशन vacancy for pharmacist 169 post. यहाँ पे जैसे ही आप नीचे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, इसका जो एडवर्टीजमेंट PDF है वो आपको क्लिक करेंगे डाउनलोड हो जाएगा। अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे तो अप्लाई ऑनलाइन डाउनलोड हो जाएगा, और लास्ट में आप सिलेबस पे डाउनलोड करेंगे तो इसका सिलेबस जो है वो भी आपके सामने खुला हुआ नजर आ जाएगा, जिसमें कि सारी पोस्टों का सिलेबस जो है वो यहाँ पे दे रखा है। हम बात करते हैं किसके सिलेबस के बारे में, सर फार्मासिस्ट की सिलेबस के बारे में, क्योंकि आप सभी जानते हैं भैया फार्मासिस्ट रिगार्डिंग कोई भी update, syllabus update, vacancy update, study regarding video सब कुछ कवर करते हैं हम हमारे चैनल पर। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, कंप्लीटली बात करेंगे। चलिए, तो फार्मासिस्ट सिलेबस जो है, जिसको हम औषधि निर्माता के नाम से बोलते हैं मराठी लैंग्वेज में, तो यहां पे आप देख पा रहे हैं सेक्शन वाइज इसका सिलेबस जो है वो डिवाइड कर रखा है। कैसे, तो देखिए सेक्शन इंग्लिश में आप देख पा रहे हैं ग्रामर आपकी रहने वाली है, वोकेबुलरी रहने वाली है, फिल इन द ब्लैंक्स रहने वाले हैं, सिंपल सेंटेंस स्ट्रक्चर रहने वाले हैं। तो सिंपल सी इंग्लिश आपकी आने वाली है, टेंथ लेवल की इंग्लिश यहाँ पे आने वाली है। नेक्स्ट सेक्शन ऑफ मराठी, जी हाँ, जैसे कि मैंने आपको बताया था मराठी लैंग्वेज जो है वो आना जरूरी है। तो मराठी लैंग्वेज में आप देख पा रहे हैं भाषा वगैरह सब कुछ जो यहाँ पे लिखा हुआ है, आप सभी जो महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं वो सब यहाँ से अच्छे से पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं सेक्शन नेम जनरल नॉलेज के बारे में। तो जनरल नॉलेज में सबसे बढ़िया बात भैया यही है कि करंट अफेयर आपको आना चाहिए, और करंट अफेयर आपका न्यूज़पेपर रोज पढ़ें, आपको ऑटोमेटिकली करंट अफेयर आ जाएगा, कहीं किधर जाने की जरूरत नहीं है। इंडिया और महाराष्ट्र का करंट अफेयर, इंडिया की हिस्ट्री, इंडिया की ज्योग्राफी, इंडिया का constitution, general science, sports, culture, right to information और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वगैरह सब कुछ आना चाहिए। सिंपल है, बेसिक बेसिक है, ओवरव्यू पढ़ेंगे सब कुछ सेट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट फार्मासिस्ट का लॉजिकल एबिलिटी के बारे में। तो सिंपल से आप जो है ब्लड रिलेशन वाले टॉपिक देख सकते हैं, जो जो आपके जितने भी लॉजिकल क्वेश्चन आते हैं ना मैथमेटिक्स जनरल साइंस के, वो देख सकते हैं। बहुत ही ईजी है, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपका आता है सेक्शन सब्जेक्ट रिलेटेड है ना, फार्मा रिलेटेड सर कैसा कुछ क्या कुछ रहने वाला है, इसके ऊपर अच्छे से बात करेंगे। तो सबसे पहला क्या आ रहा है भैया, जनरल फार्माकोलॉजी को आपको कंप्लीट कर लेना है और क्लोजिंग में सारे के सारे आपके क्लासिफिकेशन रहने वाले हैं। इजी वे में देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया था फार्मासिस्ट की तैयारी में जब मैंने वीडियो बनाया था कि भैया आप अगर फार्मासिस्ट की तैयारी कर रहे हैं या फिर कोई भी गवर्नमेंट कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो भैया एक बात को गांठ बांधनी है कि जितने भी आपके कॉलेज में क्लासिफिकेशन आने वाले हैं वो सारे के सारे आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंडियन फार्माकोपिया के बारे में। ब्रिटिश फार्माकोपिया है, ओवरव्यू पढ़ लेना है, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट आपका फार्मास्यूटिकल जूरिस्प्रूडेंस में आप देख पा रहे हैं pharmacy act 1948, drug and cosmetic act, ये आपका रहने वाला है और ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है एज पर जूरिस्प्रूडेंस के हिसाब से देखें तो। तो ये आपके आ, मतलब ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट तो रहेगा ही रहेगा, उसके साथ जितने भी आपके शेड्यूल्स है ना, तो जो भी मित्रगण है शेड्यूल के रिगार्डिंग एक वीडियो मैंने कंप्लीटली बात कराया है, इजी ट्रिक में कैसे शेड्यूल याद रखने हैं वो यहाँ पे मिल जाएगा, फार्मासिस्ट की तैयारी कैसे करनी है वो यहाँ पे मिल जाएगा, सब कुछ वीडियो इस वीडियो के एंड में मिलेंगे, तो भैया चेक कर लेना, ठीक है जी, ठीक ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, drug storage, logistic, inventory management यानी डीएसबीएम में आ गया आपका रोल ऑफ फार्मासिस्ट। सिंपल सी बात है, अभी हाल ही में एम्स में भी जो आपका क्वेश्चन आया था, सॉरी एम्स नहीं, सिपाही फार्मा में क्वेश्चन आया था कि भैया 50 बेड का हॉस्पिटल है उसमें कितने फार्मासिस्ट चाहिए, तो तीन फार्मासिस्ट चाहिए भाई, सिंपल सी बात है। ये जो क्वेश्चन आया था और इसको आपको लेना है। तो रोल ऑफ फार्मासिस्ट क्या है, कितने फार्मासिस्ट है ये पता होना चाहिए। कम्युनिटी फार्मेसी लेकर जीएमपी गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस क्या होती है, डिसइंफेक्टेंट क्या होते हैं आपका, फार्मास्यूटिकल कंसंट्रेशन कैसे यूज करते हैं हॉस्पिटल में, ये जानना जरूरी है। देखिए यहाँ पे जो सब्जेक्ट, यहाँ पे जो सिलेबस दे रखा है इसलिए बहुत ही अच्छा है क्योंकि टू द पॉइंट सब सिलेबस दे रखा है। मतलब फार्मासिस्ट का रोल क्या है, आपको हॉस्पिटल में क्या कुछ करना है, डिस्पेंसिंग के साथ साथ आपको रूल्स रेगुलेशन क्या याद होने चाहिए, मैन्युफैक्चरिंग में आपको क्या याद होना चाहिए, कम्युनिटी फार्मेसी में आपका क्या रोल है, डिसइंफेक्टेंट जो हम यूज करते हैं उसकी कंसंट्रेशन क्या है, फ्लोर पे जो भी है वो सब याद होना चाहिए, और ईएलसी और ELG standard drug and cosmetic ये सब आपको याद होना चाहिए। तो simply to the point syllabus है, बहुत ही अच्छा सिलेबस है। इसके रिगार्डिंग सर क्या कुछ हम तैयारी कैसे करें, क्या कुछ रहने वाला है, तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा। देखिए ये जो हमारी वेबसाइट है यहाँ पे स्पेशली एक सेक्शन है फार्मा एग्जाम पेपर्स, यहाँ पे जितने भी आपके पुराने पेपर है वो आपको मिल जाएंगे। देखिए सिपाही फार्मा का है, आईटीबीपी का है, प्रैक्टिस सेट है, जीपेड का है, ड्रग राजस्थान फार्मासिस्ट, दिल्ली मोहल्ला क्लिनिक का, आरआरबी का, ईएसआई पेपर, एम्स पेपर, ये सब कुछ आपको मिल जाएगा। तो अगर मेरी पूरी कोशिश रही तो यहाँ पे ये आपका जो सिलेबस है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं DMER की तरफ से जो सिलेबस अकॉर्डिंग पूरी कोशिश रही तो आने वाले समय में यहाँ पे आपको एक प्रैक्टिस सेट जरूर दिखा इस दिखेगा इस एग्जाम से रिगार्डिंग एज पर। देखिए सारा सब्जेक्ट इसमें मैं कवर नहीं करने वाला हूं, ओनली फॉर आपका जो फार्मा रिगार्डिंग सिलेबस है, है ना, इसके लेकर मैं एक प्रैक्टिस सेट आपको बना दूंगा आपके लिए, ठीक है जी। फार्मा रिगार्डिंग आपको इधर मिल जाएगा प्रैक्टिस सेट, सीधा सीधा यहाँ पे लिखा हुआ होगा, क्या लिखा हुआ होगा, DMRE pharmacist exam 169 post, इसका सब्जेक्ट वाइज में है सिलेबस पूरा कंप्लीटली, यहाँ पे आपको सब्जेक्ट वाइज, अ, प्रैक्टिस सेट दे दूंगा। चलिए, तो कैसा लगा आपको इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ऐसे ही pharma regarding news update, vacancy update, video lectures के लिए। Keep watching, stay tuned.